Dream11 के ऊपर 1 करोड़, 1.5 करोड़ या 2 करोड़ जीतने वाली टीम कैसे बनती है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको लाइव टीम बनाकर दिखाऊंगा कि किस तरीके से टीम बनती है मेगा ग्रैंड लीग के अंदर पहली रैंक पर आने वाली। काफ़ी लोगों का ये मानना है कि Dream11 के ऊपर तभी जीत सकते हैं जब किस्मत अच्छी हो, लेकिन आपकी किस्मत आपका तभी साथ देगी जब आप मेहनत करेंगे, जब आप आत्मनिर्भर बनने की कोशिश करेंगे। आप पढ़े लिखे हैं या अनपढ़ हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप अनपढ़ हैं तो भी आप खुद टीम बनाना सीख जाएंगे, इतनी ज़बरदस्त है ये वीडियो। सबसे पहले जितने भी सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करने में इतनी मेहनत नहीं लगेगी जितनी मेहनत ग्रैंड लीग जीतने में लगेगी। प्रत्येक वो सदस्य है जो इस वीडियो को देख रहा है, जो आत्मनिर्भर बनना चाहता है, जो सीखना चाहता है, तो प्रत्येक सदस्य चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। हाँ, एक बात मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक दे रहा हूं, 101% वो काम कर रही है और हमेशा काम करती रहेगी। इसी प्रकार से लगातार मैं आपके लिए टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देता रहूंगा, लेकिन तब तक दूंगा जब तक आप साथ देंगे, जब तक आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो लाइक करेंगे। जितना ज़्यादा आप साथ देंगे, मैं आपके लिए उतनी ही बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो हमेशा देता रहूंगा, जिससे कि आप खुद टीम बनाना सीखेंगे। जिस दिन हमारी टिप्स एंड ट्रिक काम करना बंद कर दे, उस दिन चाहे आप चैनल अनसब्सक्राइब कर देना, लेकिन मेरा ये मानना है कि इन लुटेरों की दुकानें बंद हो, सभी सदस्य आत्मनिर्भर बने। और इसके अंदर अगर आप मेरा साथ देना चाहते हैं तो प्रत्येक वो सदस्य जो इस वीडियो को देख रहा है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। हमें आपसे कोई पैसा नहीं चाहिए, बस एक क्लिक करना है आपको। तो आइए शुरुआत करते हैं कि मेगा ग्रैंड लीग की टीम बनाई कैसे जाती है। मेगा ग्रैंड लीग की टीम बनाने के लिए सबसे ज़रूरी ये है कि आपको खिलाड़ियों के पिछले 5 साल के या पिछले 10 मैचों के या पिछले 10 सालों के रिकॉर्ड जानने की ज़रूरत नहीं है। जो आप रिकॉर्ड जानकर टीम बनाते हैं वे क्रिकेट के आंकड़े होते हैं। क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है और फैंटेसी आपकी स्किल का खेल है। यहाँ पर आपको क्रिकेट के आंकड़े नहीं बल्कि अपनी स्किल का इस्तेमाल करना है। पिछले मैच के अंदर रोहित शर्मा ने, विराट कोहली ने, शुभमन गिल ने क्या किया क्या नहीं किया, डजंट not matter, वो मायने नहीं करेगा। अगर रोहित शर्मा ने पिछले मैच में शतक लगाया तो ज़रूरी नहीं है कि इस मैच में भी वो शतक लगाएगा। इसलिए पिछले मैचों के आंकड़े देखकर अपना समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। हमें ये सोचना है कि आज 22 में से कौन से 11 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस करेंगे, वे खिलाड़ी हमें अपनी टीम के अंदर रखने हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाकर और अपनी टीम लगा देनी है। यहाँ पर मैं आपको टीम बनाकर दिखाता हूँ कि किस तरीके से टीम यहाँ पर बनने वाली है। इंडिया और इंग्लैंड का जैसे ये मैच है, डेमो के लिए ये मैच हम यहाँ से उठा लेते हैं कि किस तरीके से हमें टीम बनानी है। देखिए, बल्लेबाजी के अंदर हमारे पास सभी खिलाड़ी बड़े खिलाड़ी हैं। जैसे हमने यहाँ पर 2 विकेट कीपर ले लिए, उसके बाद में हमने यहाँ पर 4 बल्लेबाज ले लिए। हमारे पास तो टोटल 6 खिलाड़ी हैं।
इन छः खिलाड़ियों में से किसी का भी मन नहीं कर रहा होगा कि हम विराट कोहली को ड्रॉप कर दें, बटलर को ड्रॉप कर दें या फिर गिल को ड्रॉप कर दें। और इनमें से अगर हम किसी खिलाड़ी को ड्रॉप नहीं कर रहे हैं, इन छः खिलाड़ियों के साथ अगर हम जा रहे हैं तो इन छः के साथ हम जा सकते हैं। अगर हम इन छः के साथ जा रहे हैं तो फिर बाकी के जो खिलाड़ी हैं उन खिलाड़ियों का सिलेक्शन हमें कुछ अलग तरीके से करना पड़ेगा। और मैं आपको बता दूं कि कुछ भाई ऐसे हैं जो 20-20 टीम बनाकर लगा देते हैं, तो इतनी ज़्यादा टीम मत लगाइए, इतना ज़्यादा अपना पैसा बर्बाद मत कीजिए। पहली रैंक पर आने के लिए सिर्फ आपके लिए एक टीम काफ़ी है, लेकिन टीम का कॉम्बिनेशन अच्छा बनाने के लिए आपको 4 से 5 टीम बना लेनी चाहिए। इससे ज़्यादा अगर आप टीम बनाओगे तो आप पजल होंगे, आपकी आधे से ज़्यादा टीमें जो है वो विनिंग जोन में भी नहीं आएगी। कोई भी मैच हो उसके अंदर आपको 4 या 5 टीम ही बनाकर लगानी है। ये गलती मत कीजिएगा, चलिए आज इंडिया पाकिस्तान का मैच है, आज तो 20 टीम लगा ही देते हैं। मैक्सिमम 4 से 5 टीम आप बनाकर लगाइए, ज़्यादा अपना पैसा बर्बाद मत कीजिए। और मैं आपको बता दूं कि आपको टीम नहीं बनानी आती है, आप लॉस में हैं, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, लगातार लाइन अप आने के बाद में ट्रंप खिलाड़ी जो आपको स्पेशल ग्रैंड लीग जिताते हैं, ये खिलाड़ी अगर आप लेना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उस लिंक के ऊपर क्लिक करके और डायरेक्ट आपको इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है। हमारे नाम से यानी कि Fantasy loss cover के नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, किसी को भी पैसे मत दीजिएगा। और इस चैनल के ऊपर जुड़ने का एक ही रास्ता है और वो है कि जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसके ऊपर क्लिक करके और डायरेक्ट आपको इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। ये गलती मत कीजिएगा कि आप टेलीग्राम पर गए, वहाँ पर आपने सर्च किया Fantasy loss cover, कोई भी चैनल दिखाई दिया और आप वहाँ पर जुड़ गए, तो किसी फेक चैनल पर जुड़ जाएंगे जहाँ पर आपसे पैसे भी लूटे जा सकते हैं। सीधा सा और सिंपल सा तरीका है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसके ऊपर क्लिक कीजिए, डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल के ऊपर ज्वाइन हो जाइएगा। अब जैसे हमने ये छः खिलाड़ी जो है अपनी टीम के अंदर ले लिए हैं, इन खिलाड़ियों के अंदर अगर हम इनमें से किसी को शक की नज़र से देखें तो कौन सा खिलाड़ी हो सकता है? बेन स्टोक्स हो सकता है और दूसरा खिलाड़ी हमारा के एल राहुल हो सकता है। अगर हम चाहें तो इन दो खिलाड़ियों को अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन टीम नंबर 1 है हमारी ये, तो एक नंबर टीम के अंदर हम सभी बड़े बल्लेबाजों को अपनी टीम के अंदर ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद में बात आती है विकेट कीपर सेक्शन के अंदर। विकेट कीपर सेक्शन के अंदर अब देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है कि बड़े हमने भारत की तरफ से चारों खिलाड़ी, 4 नंबर तक के खिलाड़ी हमने अपनी टीम के अंदर ले लिए हैं। इसका मतलब ये है कि ये चारों खिलाड़ी आपको अच्छी पारी खेल कर देंगे। तो अगर ये चारों अच्छी पारी खेल कर देंगे तो फिर जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं हार्दिक पांड्या जैसे बल्लेबाज की बल्लेबाजी नहीं आएगी, और अब गेंदबाजी में कितना करता है, ओडीआई मैच के अंदर 3 या 4 या 5 ओवर करता है, तो उसके अंदर ये क्या ले लेगा, एक विकेट भी अगर ले लिया तो भी ये ड्रीम टीम में नहीं आएगा। तो हमें क्या करना है कि जैसे रविंद्र जडेजा को अपनी टीम के अंदर हम ले लेते हैं। क्यों ले लेते हैं? क्योंकि ये गेंदबाजी करेगा और अगर इसने 2 से 3 विकेट निकाल दी तो ये खिलाड़ी ड्रीम टीम में हो सकता है।
दूसरा खिलाड़ी कौन सा है, हमने यहाँ से इंग्लैंड की तरफ से दो बड़े खिलाड़ी लिए हैं, बटलर लिया है और फिर बेन स्टोक लिया है, ठीक है। तो तीसरा खिलाड़ी हम लिविंगस्टोन को लेंगे क्योंकि बल्लेबाज को अपनी टीम के अंदर लेना ज़रूरी है। दो हमने यहाँ से क्या ऑलराउंडर ले लिए हैं। अब उसके बाद में फिर अब बात आती है गेंदबाजी के अंदर। गेंदबाजी के अंदर जैसे बुमराह को ले लिया, वॉक्स को ले लिया और वुड को ले लिया, ठीक है। ये हमने एक टीम बना ली ग्रैंड लीग की। अब इस टीम के अंदर हमने एक गलती भी की है, वो गलती कौन सी है और वो गलती आपको करनी नहीं है कभी भी। देखिए इस टीम के अंदर जो भी पहले नंबर पर टीम आती है मेगा ग्रैंड लीग के अंदर, उस टीम के अंदर आपको चार से पाँच ऐसे खिलाड़ी देखने को मिल जाते हैं जिनका सिलेक्शन दस, बीस, तीस, चालीस परसेंट होता है और वही खिलाड़ी आपको ग्रैंड लीग जिताते हैं। तो अब हमने ये टीम तो बना ली है, इस टीम के अंदर हम अगर खिलाड़ियों की बात करें कितने खिलाड़ी है हमारे पास चालीस परसेंट से कम वाले, तो एक जैसे दो हमारे पास गेंदबाज हो गए। एलवुड हालांकि बयालीस परसेंट है लेकिन फिर भी मान लेते हैं कि चलो ये ट्रंप खिलाड़ी की लिस्ट में ये खिलाड़ी आ रहा है। तो दो हमारे पास हो गए गेंदबाज, उसके बाद में एक हमारे पास हो गया ऑलराउंडर, तीन खिलाड़ी है। तो इन तीन के बजाय हमें एक खिलाड़ी और चाहिए जिसका सिलेक्शन चालीस परसेंट से कम हो। इस टीम के साथ हम ग्रैंड लीग नहीं जीत सकते क्योंकि हमारा जो पहला टारगेट है वो पहला टारगेट ये है कि सबसे पहले जब भी हम टीम बनाएंगे उस टीम के अंदर कम से कम हमारी टीम में चार ऐसे खिलाड़ी होंगे जिनका सिलेक्शन चालीस परसेंट से कम होगा। तो हमने पहली स्टेज के अंदर ही यहाँ पर गड़बड़ कर दी है, तो इस तरीके से हमें गड़बड़ नहीं करनी है। हमें क्या करना है, और दूसरी हमने इस टीम के अंदर गलती क्या की है कि एक तरफ हमने भारत के चार बड़े बल्लेबाज अपनी टीम में ले लिए और दूसरी तरफ हमने इंग्लैंड के गेंदबाज दो ले लिए। तो ये इंग्लैंड के जो गेंदबाज हैं ये विकेट किसकी लेंगे, क्योंकि चारों बड़े बल्लेबाज हैं और हमारा ये टारगेट है कि ये हमारे जो बल्लेबाज हैं अच्छी पारी खेलेंगे। तो जब अच्छी पारी खेलेंगे तो ये पॉसिबल नहीं है कि इन दोनों गेंदबाजों को सफलता मिले। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि एक इंग्लैंड का गेंदबाज हटाकर भारत का गेंदबाज लेंगे और भारत का गेंदबाज लेने के बाद में हम किसी भी एक बल्लेबाज को ड्रॉप करके और फिर हम एक चालीस परसेंट से कम के खिलाड़ी को अपनी टीम में स्थान देंगे। तो चलिए कौन सा खिलाड़ी हमें लेना है, जैसे मैं यहाँ से वुड को ड्रॉप करूंगा और कुलदीप जिसका सिलेक्शन बत्तीस परसेंट है इस खिलाड़ी को मैं अपनी टीम के अंदर ले लूंगा। यहाँ जैसे बुमराह को लिया है तो बुमराह की जगह पर सिराज को भी ले सकते हैं, इस तरीके से। अब दूसरी बात ये आती है कि हमें बड़ा खिलाड़ी ड्रॉप करना पड़ेगा मजबूरन। हमारी मजबूरी ये है कि हमारी टीम के अंदर चार ट्रम्प खिलाड़ी नहीं है और हमें चार ट्रम्प खिलाड़ी लेने हैं। तो कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप करें? रोहित शर्मा, शुभमन गिल दोनों सलामी बल्लेबाज है। ज़्यादातर मैचों के अंदर ऐसा होता है कि सलामी बल्लेबाज लंबी पार्टनरशिप बहुत कम मैचों में करते हैं। एक टीम के अंदर हम रिस्क क्या लेंगे कि हमारे भारत की तरफ से एक सलामी बल्लेबाज को अपनी टीम से ड्रॉप कर देंगे। रोहित को हमने ड्रॉप कर दिया। रोहित को ड्रॉप करने के बाद में आपकी एक अलग लाइफ लाइन कह सकते हैं खुल गई है। वो कौन सी कि आप इंग्लैंड का एक ऑलराउंडर ले सकते हैं, मोइन अली के साथ जा सकते हैं या सेम करन कर्ण जैसे खिलाड़ी के साथ जा सकते हैं। सेम करन कितना अच्छा खिलाड़ी है आप सभी जानते हैं, या मोइन अली को ले सकते हैं।
बड़ा खिलाड़ी है और जिस दिन इनका दिन होता है उस दिन ये कप्तानी उपकप्तानी पारी भी आपको खेल कर दे, दे देते हैं। अब इस टीम के अंदर ये हमारी कंप्लीट टीम बन चुकी है। इस टीम के अंदर चार ऐसे खिलाड़ी भी हैं जिनका सिलेक्शन तीस चालीस परसेंट से कम है और बड़े खिलाड़ी भी हैं। तो इस तरीके से जैसे हमने पहली टीम बना ली। अब दूसरी टीम, अगर इस टीम के अंदर अगर हम बात करें कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर कैप्टन बटलर को कर दिया, कोहली को वाइस कैप्टन कर दिया, या बटलर के साथ गिल को वाइस कैप्टन कर दिया, है ना, या फिर बटलर के साथ गेंदबाज की या ऑलराउंडर की बात करूँ तो वॉक्स को कर सकते हैं, सेम करन को कर सकते हैं। इस तरीके से हमने कैप्टन वाइस कैप्टन कर दिया, ये हमारी पहली टीम बन गई। या फिर भारत की तरफ से विराट को कैप्टन कर दिया, और विराट को अगर हम कैप्टन कर रहे हैं तो फिर कुलदीप को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, बेन स्टोक्स को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो ये हमारी पहली टीम जो है वो बन गई। अब बात करें अगर दूसरी टीम की, हमें टोटल चार से पाँच ही टीम बनानी है। दूसरी टीम की अगर हम बात करें वो टीम कैसे बनेगी, उस टीम के अंदर हमें इसका उल्टा करना होगा। और मैं आपको बता दूं कि जो ये यूट्यूब के ऊपर जब आप सर्च करते हैं ना मैच से पहले इंडिया और इंग्लैंड Dream11 prediction video, वहाँ पर जो आपको दिखाते हैं पिछले पाँच साल में ये हुआ, पिछले पाँच मैचों में ये हुआ, दस मैचों में ये हुआ, और कमेंट में लोग कहते हैं कि भैया मैं कल हार गया, आज अच्छी टीम दो ना, है ना। तो इन लोगों की मत सुनिए। अगर ये कहते हैं कि ये बैटिंग पिच है तो वहाँ पर गेंदबाजों को ज़्यादा मौका दीजिए, ये कहते हैं कि ये बॉलिंग पिच है तो वहाँ पर बल्लेबाज बल्लेबाजों को ज़्यादा मौका दीजिए, क्योंकि लोग इनकी सुनकर टीम बनाते हैं। और हमें ग्रैंड लीग जीतना है। ग्रैंड लीग मतलब लोगों से अलग चलना है, लोगों के पीछे नहीं चलना है हमें, हमें लोगों से अलग चलना है क्योंकि हमारा रास्ता अलग है, हम भीड़ का हिस्सा नहीं बनना चाहते। तो इस तरीके से दूसरी टीम जो हमारी बनेगी वो दूसरी टीम कैसे बनेगी, और मैं आपको बता दूं कि जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता रहा हूं, अगर आप पाँच मिनट की मेहनत कर लेते हैं, सिर्फ पाँच मिनट की मेहनत, तो आप महीने में तीन ग्रैंड लीग आसानी से जीत सकते हैं। अगर आपके आठ या नौ खिलाड़ी भी बेस्ट परफॉर्मेंस कर लेते हैं तो भी आप महीने के तीन ग्रैंड लीग आसानी से जीत सकते हैं। तीन ग्रैंड लीग आप दो करोड़, डेढ़ करोड़ या एक करोड़ वाली नहीं, बल्कि पाँच पाँच लाख रुपए वाली। इसके लिए एक छोटा सा काम आपको करना है, पाँच मिनट की आपको मेहनत लगेगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है Vision11 एप्लीकेशन का, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके Vision11 को आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद में आपको रेफरल कोड डालना है REALFLC, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस रेफरल कोड डालने से आपको पाँच सौ रुपये का वेलकम बोनस मिलेगा और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट पर आपको हंड्रेड परसेंट बोनस मिलेगा। जो मेथड इस वीडियो के अंदर आपको बताया जा रहा है, सेम उसी मेथड से आपको चार या पाँच टीम Dream11 की ग्रैंड लीग में लगा देनी है, और जो Dream11 की ग्रैंड लीग में टीमें लगाई है सेम टीम को कॉपी करके Vision11 की ग्रैंड लीग के अंदर आपको लगाना है।
ऐसा क्यों करना है? क्योंकि अगर 11 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस कर गए तो आप Dream11 पर पहले नंबर पर आ जाएंगे। अगर एक दो खिलाड़ी की वजह से मिस हुए तो Dream11 पर आपको कितना मिलेगा, हज़ार, पाँच सौ या दो सौ रुपये। लेकिन उसी टीम को Vision11 के ऊपर 5 लाख, 3 लाख या 2 लाख रुपए 101% मिलेंगे, क्योंकि Vision11 के ऊपर मात्र 20,000 लोग हिस्सा लेते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आपके 8-9 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस कर गए तो भी आप Vision11 पर पहले नंबर पर आ जाएंगे। ये मेथड आप आजमा कर देखिए। काफ़ी लोगों को तो ये लग रहा होगा कि ये एप्लीकेशन को प्रमोट कर रहा है, लेकिन एक बार आप खेल कर देखिए यहाँ पर इस मेथड से, फिर देखिए कि महीने में आप Vision11 से कितनी ग्रैंड लीग जीतते हैं। लेकिन ये गलती मत करना कि Dream11 के ऊपर आपने अलग टीमें लगा दी, Vision11 के ऊपर आपने अलग टीमें लगा दी, ये गलती मत कीजिएगा। जो टीम वहाँ लगा रहे हो सेम टीम को कॉपी करके यहाँ लगाना है। और जिनके पास पैसे नहीं है ज़्यादा लगाने के लिए, उनके लिए प्रत्येक मैच में यहाँ पर फ्री पचास हज़ार रुपये से ले, लेकर 1 लाख रुपये तक का गिव वे चलता रहता है प्रत्येक मैच में। इस वीडियो के तुरंत बाद आपका पहला काम है इस Vision11 को डाउनलोड करना। स्मॉल लीग आपको सिर्फ Vision11 के ऊपर खेलना है, क्योंकि यहाँ पर एंट्री कम है, आर्टिफिशियल कॉन्टेस्ट नहीं बनते हैं। तो वो सदस्य ये कहना जरूर मानिएगा जो अपने परिवार के लिए कुछ करना चाहता है, जो फैंटेसी से अपना भविष्य बनाना चाहता है, वो सदस्य Vision11 को डाउनलोड जरूर कीजिएगा। हाँ, वे डाउनलोड मत कीजिएगा जिन्हें दूसरों में कमियां दिखाई देती है, वे चाहे डाउनलोड मत कीजिएगा। और ऐसे लोग कभी ज़िंदगी में कामयाब नहीं होंगे, ये मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ। मेहनत आपको करनी पड़ेगी, अगर आप मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको ज़रूर मिलेगा। ठीक है, तो प्रत्येक सदस्य जो इस वीडियो को देख रहा है Vision11 को डाउनलोड जरूर कीजिएगा। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से फटाफट से डाउनलोड कर लीजिएगा। प्रत्येक मैच के अंदर आपको इसी प्रकार से खेलना है। एक महीने के अंदर अंदर आप 1, 2 या 3 ग्रैंड लीग आपकी पक्की है Vision11 के ऊपर। तो इसलिए कहते हैं कि ये दिमाग का खेल है, आपको इस तरीके से अपना दिमाग जो है वो लगाना है। ठीक है, अब आइए हम उसी टॉपिक पर बात करते हैं कि दूसरी टीम हमारी कैसे बनेगी। दूसरी टीम के अंदर हमने बड़ा खिलाड़ी कौन सा ड्रॉप किया था, रोहित शर्मा को हमने ड्रॉप किया था, तो यहाँ हम रोहित शर्मा के साथ जाएंगे। दूसरा हमने क्या किया था कि गेंदबाज हमने सिर्फ 3 लिए थे, लेकिन यहाँ पर हम गेंदबाज बढ़ा देंगे। सिराज को ड्रॉप किया था, सिराज को ले लिया। शमी को ड्रॉप किया था, शमी को ले लिया, अगर ये खेले तो ठीक है। उसके बाद में फिर वेली या फिर टोपले, ये 2 गेंदबाज हम और ले लेते हैं। 4 गेंदबाज ले लिए, क्योंकि हम अगर पहली टीम हमारी ऐसी है जिसके अंदर बल्लेबाजों का ऐसा है कि रन ज़्यादा बनाएंगे, तो रन अगर ज़्यादा बनाएंगे तो हमारी पहली टीम कवर करेगी। अगर विकेट ज़्यादा गिरेगी तो फिर हमारी टीम गेंदबाजों पर दारोमदार रहेगी। ठीक है, इस तरीके से हमने खिलाड़ी ले लिए। उसके बाद में हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या को इसलिए लिया है कि हमारे ऊपरी क्रम के जो बल्लेबाज हैं वे जल्दी आउट होंगे, तो हार्दिक पांड्या थोड़ा सा संभल कर खेलेगा, एक अच्छी पारी खेल कर दे सकता। हार्दिक को अपनी टीम में ले लिया। उसके बाद में फिर हम यहाँ से दूसरा खिलाड़ी कौन सा लेंगे, सैम करन या फिर मोइन अली, या फिर इन दोनों में से किसी एक को अपनी टीम में ले लेते हैं, क्योंकि ये गेंदबाजी भी करेंगे।
और उसके बाद में फिर अब बात आती है कि कौन से खिलाड़ी को हमें अपनी टीम के अंदर रखना चाहिए बल्लेबाज को। ऐसा नहीं है कि जो पहली टीम में लिए उन सभी बल्लेबाजों को ड्रॉप कर देंगे, ये ऐसा नहीं करना है। तो विश्वास वाला खिलाड़ी कौन सा है? रोहित को पहली टीम में ड्रॉप किया तो दूसरी टीम में गिल को ड्रॉप कर देते हैं, फिर हम विराट को अपनी टीम में ले लेते हैं। स्टोक को पहली टीम में लिया तो दूसरी टीम में मलान को अपनी टीम में ले लेते हैं, और यहाँ से ब्रेस्टो को अपनी टीम में ले लेते हैं, और फिर हम के एल राहुल या फिर बटलर में से किसी एक को अपनी टीम में ले लेते हैं। इस तरीके से बनेगी ग्रैंड लीग की दूसरी टीम। अब इस टीम के अंदर ट्रंप खिलाड़ी कितने हैं वे चलिए मैं आपको गिना देता हूँ। विकेट कीपर में एक हो गया, और एक हमारे पास हो गया बल्लेबाज दो, और एक हो गया ऑलराउंडर तीन, और फिर उसके बाद में चार, पाँच और छः ट्रंप खिलाड़ी हमने अपनी टीम के अंदर ले लिए हैं। तो यहाँ से आप चाहें तो एक खिलाड़ी कम भी कर सकते हैं, जैसे विली या फिर टोपले, इन दोनों में से जैसे किसी एक खिलाड़ी को ड्रॉप करके वुड के साथ जा सकते हैं, या सिराज और समी में से बुमराह के साथ जा सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि इस तरीके से आपकी बनेगी मेगा ग्रैंड लीग की टीम। ये मेथड है, इस मेथड से आप टीम बनाकर देखिए, आपकी किस्मत भी साथ देगी, आप पैसा भी जीतेंगे, आपको किसी के ऊपर निर्भर भी रहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप क्या करते हैं कि जैसे भारत के आपने ज़्यादा बल्लेबाज ले लिए तो आप इंग्लैंड के ज़्यादा गेंदबाज ले लेते हैं, आप वहाँ मार खा जाते हैं। या फिर ऐसा करते हैं, भारत के गेंदबाज भी ज़्यादा ले लिए और इंग्लैंड के आपने बल्लेबाज ज़्यादा ले लिए, यहाँ भी आप मार खा जाते हैं। कौन से बल्लेबाज को कब लेना चाहिए ये आप प्रडिक्ट नहीं करते हैं, तब भी आप मार खा जाते हैं। इस वजह से आप नहीं जीत पाते हैं। और जो बात आती है ना किस्मत की, किस्मत अच्छी होगी तो जीत लेंगे, आपकी किस्मत से Dream11 के ऊपर घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आपने जिस खिलाड़ी को अप, उस अपनी टीम में लिया है, अगर उसकी किस्मत अच्छी होगी तो वो आपको अच्छे पॉइंट देगा, उसकी किस्मत बेकार होगी तो आपको अच्छे पॉइंट नहीं देगा। तो आपकी किस्मत के साथ आप अपनी किस्मत को मत कोसिए, क्योंकि आपकी किस्मत का कोई लेना देना नहीं है। आपका काम था टीम बनाना लगाना, वो आपने कर दिया। अब आगे खिलाड़ी की किस्मत के ऊपर है, ठीक है, आपके ऊपर नहीं है। हार और जीत खिलाड़ियों के ऊपर निर्भर है। और इस तरीके से हमेशा टीम बनेगी मेगा ग्रैंड लीग की। और कैप्टन वाइस कैप्टन की मैंने ऑलरेडी वीडियो आपको दे रखी है, और जैसे Vision11 के ऊपर आपको बताया उस तरीके से आपको खेलना है। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और कोई भी बात समझ में ना आए तो मैं ऐसी टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो लगातार इस चैनल के ऊपर देता रहूँगा, चिंता मत कीजिए। प्रत्येक सदस्य चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, इतनी आपसे रिक्वेस्ट है। और अगर आप में से कोई Telegram चैनल पर नहीं जुड़ा है तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसके ऊपर क्लिक करके और आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर जुड़ जाइएगा। तो ये थी छोटी सी जानकारी, इस तरीके से बनती है एक, डेढ़ या दो करोड़ जिताने वाली टीम। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, thank you very much.